विवादों में फसे सारुक खान इस्टेडियम में कर बैठे सर्मनाक काम अब मच रहा है बवाल IPL 2024 का तीसरा मुकाबला KKR और हैदराबाद के बीच खेला गया इस मुकाबले को देखने के लिए KKR के मालिक और वोलिवुट के सूपर इस्टार सारुक खान भी कोलकाता में थे IPL 2024 के पहले मैच में उनकी टीम KKR ने सांदार जीत दर्ज की इस मुकाबले में KKR की टीम ने 208 रनों का स्कोर खड़ा किया और KKR IPL 2024 की पहली टीम रही जिसने 200 रनों का आगणा पार कर लिया भले ही KKR की टीम इस मैच को जीत गई हो लेकिन इस जीत के बाद किंखान यानि सारुक खान विवादों में फज गए है सारुक खान ने स्टेडियम में ऐसी सर्मनाक हरकत कर दी जिसकी वज़ा से अब काफी बवाल मच रहा है आपको बताएंगे कि क्या किया है सारुक खान ने लेकिन उससे पहले अगर आप IPL के पक्के वाले फैन है तो इस वीडियो को लाइक और सेर जरूर कर दीजिए और साथी साथ हमें कॉमेंट करके बताईए कि आपको क्या लगता है कौन सी टीम जीतेगी इस बार IPL 2024 का खिताब कौन सी टीम बनेगी इस बार IPL की चैंपियन सारुक ने किया सरमनाक काम IPL 2024 के अपने पहले ही मैच में कोलकाता नाइट राइडर ने होम ग्राउंड इडन गार्डन पर जबरदस्ट बैटिंग का मुझायरा पेश किया टीम के विस्पोटक बल्लेबाज आंद्रे रसेल ने वो रोब दिखाया जिसके लिए वे हमेशा से जाने जाते है रसेल ने गेंद बाजों की धजिया उडाते हुए छकों की बरसात कर दी रसेल समित कोलकाता के बागी बल्लेबाजों के इस परदरसन ने टीम के फैंस को तो खुस किया ही साथ ही टीम के मालिक और वोलिवूड सूपर स्टार सारुक खान का भी दिल जीत लिया लेकिन इन सबके भी सारुक खान ने कुछ ऐसा कर दिया जिससे अब बवाल मच रहा है नए आईपेल सीजन में कोलकाता के पहले ही मैच में टीम को सपोर्ट करने के लिए सारुक खान मोजूद थे इस दोरान जहां सारुक खान को देखकर फैंस जोस से भर गए और उनके नाम की नारे बाजी करने लगे तो वही सारुक खान ने भी उन पर प्यार लुटाया और हाथ हिलाते हुए प्लैंग किस की सारुक खान ने इस दोरान टीम की बैटिंग का भी आनंद लिया लेकिन इस बीच वो अचानक सिगरेट का धुआ उडाते हुए कैमरे में कैद हो गए स्टेडियम में उडाया सिगरेट का धुआ स्मोकिंग की अपनी आदत के लिए हमेशा से चर्चाओ में रहने वाले सारुक खान इडन गार्डन स्टेडियम में भी खुद को इस से रोक नहीं पाए कोलकाता की पारी के दोरान सारुक खान स्टेडियम के कॉर्परेट बॉक्स में बैट कर मैच का आनन ले रहे थे और इसी दोरान वो सिगरेट पीते हुए कैमरों की नजरों में आ गए पहले भी स्मोकिंग के कारण विवादों में आ चुके है सारुक वैसे भी IPL में सारुक खान का विवादों से पुराना नाता रहा है यह पहला मोका नहीं है जब वो IPL मैच के दोरान स्टेडियम में स्मोकिंग करते हुए पकड़े गए है इससे पहले साल 2012 सीजन के दोरान भी उने स्टेडियम में सिगरेट पीते हुए देखा गया था तब जैपूर के सवाई मानसिंग स्टेडियम में सारुक खान सिगरेट पीते हुए दिखाई दिये थे इस मामले में उनके खिलाब जैपुर की लोकल कोर्ट में भी केस दर्ज हुआ था इसके अलावा मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में ग्राउंड इस्टाफ से जगणने के कारण उन पर कई साल तक स्टेडियम में आने पर बैन भी लगा रहा वैसे दोस्तों KKR ने तो पहले ही मुकाबले में अपने तूफानी तेवर दिखा दिये लेकिन आपको क्या लगता है KKR की टीम इस बार IPL की ट्रोफी जीत पाएगी क्या KKR की टीम तीसरी बार IPL चेंपियन बन पाएगी कॉमेंट करके अपनी राय हमें जरूर बताएं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और इस वीडियो को फेस्बूक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बूक पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें साथी साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेर करना बिल्कुल मत भूलिएगा